गुड मॉर्निंग एवरीवन हमारा फर्स्ट चैप्टर है आवर रिसोर्सेज मतलब कि हमारे संसाधन। और हमारे संसाधन चैप्टर में जो <clears throat> हम लोगों को कुछ बेसिक पॉइंट सबसे पहले जो है बेसिक टर्म्स हम लोगों को दे रखा है, पहले हमें इन्हें समझना होगा। जैसे कि सबसे फर्स्ट है supply of raw material resources क्या होते हैं? रिसोर्सेज सबसे पहले आपको बता दूँ कि ऐसी सारी वस्तुएँ जो कि मानवीय ज़रूरतों को या फिर मानव जीवन की ज़रूरतों को पूरा करती हैं, उनको हम लोग रिसोर्सेज कहते हैं। उसके बाद दूसरा टर्म है हम लोग का टेक्नोलॉजी। जैसे कि आप देख सकते हैं टेक्नोलॉजी जो होता है वो आपको किसी भी scientific study and use of mechanical art and applied science that is engineering. इसका कहने का मतलब ये हुआ कि हम लोग जो है किसी भी आ, किसी भी सब्जेक्ट के सब्जेक्ट को जब हम लोग वैज्ञानिक रूप से अध्ययन करने चलते हैं तो दैट मीन्स कि we are studying technology. Next is civilization और सिविलाइजेशन का मतलब होता है सभ्य बनना, मतलब कि <clears throat> सभ्यता की तरफ अग्रसर होना। And next is environment environment का मतलब होता है पर्यावरण सॉरी <coughs> मतलब हमारे आसपास में पाई जाने वाली वस्तुएँ। जैसा कि आप देख सकते हैं, सबसे पहले हैं और planet earth is made up of three major spheres यानी कि हमारी धरती जो है वो मुख्यतः तीन प्रकार के स्फेयर से मिलकर बनी हुई है। पहला है हम लोग का लिथोफेयर लिथोस्फेयर और लैंड, यानी कि हमारे भूमि जिसको हम लोग स्थल मंडल कहते हैं। दूसरा है हम लोगों का हाइड्रोस्फेयर और वाटर जिसको हम लोग जल मंडल कहते हैं। और तीसरा है हम लोगों का <clears throat> एयर जिसको हम लोग एटमॉस्फेयर कहते हैं, यानी कि वायुमंडल। ये सारे एक साथ मिलकर जो है धरती पर जीवन मंडल बनाने का कार्य करते हैं।